करनाल के असन में बिजली विभाग में कार्यरत बिजली कर्मी की बिजली ठीक करते समय करंट लगने से मोथ हो गई है जिससे पूरे परिवार में मातम चा गया पूली जांच अधिकारी ने बताया कि 30 वर्षे बलिंदर असन्द में बिजली विभाग में कार्यरत था और वह शापूर गाव में बिजली ठीक करने के लिए गया था इस दोरान बिजली ठीक करते समय उसको करंट लग गया जिससे वह नीचे गिर गया यहां नीचे पानी पड़ा था नीचे पानी में भी करंट आने की वज़े से बलविंदर की मोके पर ही मोथ हो गई वही परिजनों ने बताया कि बलविंदर किसी के यहां बिजली ठीक करने के लिए गया था तो अचानक बिजली का करण लगने से उसकी मोत हो गई वही पुलिस ने मृतक के शव का पोस्ट माटम करा कर शव परिजनों के हवाले कर दिया है वही कर रहे हैं जो की अब आज पोस्ट माटम करा लेती है तो शव कर दिया जाएगा और से यह सापँर का क्या मामला है यह बलविंदर सिंग नाम का लड़का था जिसकी उमर 30 साल है और यसंद में बतोर रांवान सब्सक्राइब कर रहा है था अरक लोली की छुटी होने कि वज ऐसे गाउं में था गाउं में मंदिर की लाइट खराब थी तो ठीक करने गया था जैसे यह गया तो वह निच्छे गिल्ला था उपर से तार तूटका निच्छा गिर गी अच्छा और एट इस पोरे लिए और मार में इसकी मा बाप गरवारी दो थो फोटे थोटे बच्छे आज तो क्या पक्के रेट उस पह था था बीज़ी वाग में अच्छा तो तो काम कर लिए चुटी वाले दिन अपने काम में बढ़े तो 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 हार पी मोत होगी कि आज पोस्ट मार्ट भूगा क्या नाम ब्रेकिंग न्यूज रास बसेरा आप के लिए लेकर आए हैं खास मौका वो भी हर्याना सरकार की अफॉर्डेबल हाउसिंग योजना के साथ जिसके तहट आपको मिलेगी 6 लाक रुपे तक की सुविधाओं के रूप में सबसीडी जैसे की फ्री पार्किंग, EDC, IDC फ्री, क कोई hidden charges भी नहीं तो आज ही बिना देर किये अपने सपनों का घर book करें